Student, स्वागत है आपका अपने AmritSeniorSecondarySchool के Youtube channel पर। आशा है आप सभी बच्चे भी हिंदी का काम ध्यानपूर्वक सुनकर और निष्ठापूर्वक हिंदी की कॉपी पर करते होंगे। बच्चों, आज मैं आपको ई पाठ्य पुस्तक हिंदी आठवीं द्वितीय भाषा का पाठ नंबर छः करवाने जा रही हूँ, जिसका नाम है Neel Gagan ka Neelu, जो पेज नंबर सताईस पर है। ये सुधा जैन सुदीप द्वारा लिखा गया है। इसमें लेखिका ने शहीद नीलू के साहस, समर्पण एवं त्याग भावना का वर्णन किया है। नीलू एक अटूट साहसी, निडर, स्वाभिमानी और सच्चे देशभक्त स्काइडरन लीडर के रूप में हमारे सामने आते हैं। स्काइडरन लीडर होता है बेटा जो वायुसेना के जो पायलट होते हैं उसे कहते हैं स्काइडरन। इस देशभक्त ने देश के लिए अपनी कुर्बानी कैसे दी और किन मासूमों को बचाने के लिए दी, ये सब हम पढ़ेंगे इसकी जीवनी Neel Gagan ka Neelu पार्ट नंबर छः पेज नंबर सताईस पर। चलो बच्चों, पढ़ना शुरू करते हैं। Neel Gagan ka Neelu. भारत के वीर देश की आज़ादी की रक्षा की खातिर सदैव कुर्बान होने को लालायित रहते हैं। लालायित होता है बेटा इच्छुक। उनका ध्येय, ध्येय होता है लक्ष्य। लक्ष्य मात्र राष्ट्रीय पुरस्कार या सम्मान पाना ही नहीं होता, बल्कि वे देश व देशवासियों की सुरक्षा के लिए शहीद होने में गौरवान्वित महसूस करते हैं। गौरवान्वित होता है बेटा शान। ऐसे ही बुलंद, बुलंद होता है बेटा पक्के, ऊंचे हौसले वाले अटूट साहसी, जिन्हें मौत का ना डर था, वे थे स्काइडरन लीडर अनिल शर्मा उर्फ नीलू। बेटा नीलू इनके घर का नाम, इनके घर वाले इनको प्यार से क्या बोलते थे? नीलू। बाल्यकाल, बाल्यकाल होता है बेटा बचपन। बचपन से ही दृढ़ निश्चय नीलू अपनी बड़ी बहन शुभला का दाखिला करवाने गए। पिता से जिद पर उतर आए कि उन्हें भी स्कूल में भर्ती करवाया जाए। भला बाल हट व दृढ़ निश्चय के सामने कौन नहीं झुकता। पिता को उनका दाखिला चार वर्ष की आयु में ही प्रथम कक्षा में करवाना पड़ा। बेटा यहाँ पर नीलू जो कि चार वर्ष की हैं, प्रथम कक्षा में बैठने का निर्णय कर चुके हैं, जबकि उस समय पाँच या छह वर्ष का बच्चा ही प्रथम श्रेणी में बैठता था। यहाँ नीलू की पढ़ाई के प्रति लगन और रुचि दर्शाई गई है। नीलू के खिलौनों में केवल वायुयान ही होते थे। पिता हरि प्रकाश शर्मा वायुसेना में सार्जेंट थे, इसलिए नीलू की रुचि फ्लाइंग में होना स्वाभाविक ही था। वे घंटों आकाश में उड़ते जहाजों को देखते और मन ही मन बुदबुदाते, बुदबुदाते होते बेटा गुनगुनाना। देख विमानों को उड़ते मन ही मन हर्षाऊं, बड़ा होकर देश का मैं परपंच फहराऊं।
जब वे जहाज़ों को आकाश में उड़ते हुए देखते थे तो मन ही मन में ये बात सोचकर खुश होते थे कि एक दिन मैं भी बड़ा होऊँगा और मैं भी अपना जो वायुयान है वो इस आसमान में फहराऊँगा। मेधावी शास्त्र, मेधावी होता है बेटा तीव्र बुद्धि वाला। पर आयु कम होने के कारण उन्होंने मैट्रिक की परीक्षा विशेष अनुमति द्वारा मात्र चौदह वर्ष की आयु में पास की। वे परीक्षा में अनुमानित अंक भी आंक लिया करते थे। अनुमानित होता है बेटा अनुमान लगाना कि मैंने इतने अंकों का पेपर ठीक किया है और मेरे इतने अंक आने हैं। बीएससी की परीक्षा में उनके गणित में सौ में से इकहत्तर अंक आए। उन्होंने अपनी माँ उषा शर्मा को बताया कि आज तक मैंने जितनी बार भी अपने अंकों का अनुमान लगाया, हमेशा उतने ही अंक आए हैं। पेज नंबर अट्ठाईस। इस बार मेरे इक्यानवे अंक होने चाहिए थे। बेटे के आत्मविश्वास को देखकर माँ के परामर्श से दोबारा मूल्यांकन करवाने पर उनके अंक इक्यानवे ही निकले। बेटा मूल्यांकन होता है रिवैल्यूएशन, अर्थात यदि आपको अपने आप पर भरोसा हो कि मैंने पेपर में प्रश्नों के उत्तर सही दिए हैं तो आप अपना पेपर दोबारा चेक करवाने की अनुमति एक फॉर्म के द्वारा ले सकते हैं, जिसे बोलते हैं रिवैल्यूएशन। सन उन्नीस सौ सतासी में सी डी एस की परीक्षा में चंडीगढ़ से सफल होने वाले एकमात्र युवक अनिल शर्मा ही थे। दर्जे के हिसाब से उनके सामने जल, थल और वायु सेना में से किसी को भी चुनने का विकल्प था, विकल्प चुनाव। यानी कि जो नीलू है वो इतने इंटेलिजेंट थे कि उन्हें कोई भी परीक्षा करना, पास करना उनके लिए बाएँ हाथ का खेल था और उन्हें इसलिए हर रैंक में नौकरी मिल सकती थी। इसके अतिरिक्त तीक्ष्ण बुद्धि, तीक्ष्ण बुद्धि थी तेज बुद्धि वाले नीलू का केंद्रीय उत्पाद शुल्क विभाग एवं सीमा सुरक्षा बल में सहायक कमांडर के रूप में भी चयन हो गया था। उन्होंने अपने बचपन के सपने को साकार करने के लिए वायुसेना को ही चुना और बिदर में पायलट का प्रशिक्षण लिया। जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे में इनका विवाह दीपिका शर्मा से संपन्न हुआ, जिनसे उन्हें एक पुत्री रुशिल व पुत्र वैभव प्राप्त हुए। उनकी असाधारण प्रतिभा एवं समर्पण भाव को देखकर उन्हें जल्दी से ही वायुयान चालक प्रशिक्षक नियुक्त कर दिया गया। स्वभाववश वे अपना काम शीघ्र ही निपटा लेते थे। इसी कारण वे निपुण प्रशिक्षक के रूप में प्रसिद्ध हो गए और कहा भी गया है कि होनहार विखान के होत चिकने पात। ये बात अनिल शर्मा पर पूरी तरह से चरितार्थ होती है। चरितार्थ होती है सिद्ध होना।
बेटा होनहार विखान के होत चिकने पात, अर्थात जो व्यक्ति कुछ बनना चाहता है या फिर कुछ बन जाता है, उसके इरादे या कार्य हमें बचपन में ही नजर आने शुरू हो जाते हैं। ऐसे ही अनिल उर्फ नीलू, इसकी बचपन में पढ़ाई में रुचि और लक्ष्य वायुयान में भर्ती होना और बड़े होकर अपने लक्ष्य को भी प्राप्त कर लेना, इसे बोलते हैं होनहार विखान के होत चिकने पात। सात नवंबर उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी को करतारपुर में समय से पूर्व पैदा हुए। असमय बोलने लगे, असमय पढ़ने लगे, असमय नौकरी करने लगे और फिर पूरे यौवन में असमय ही मातृभूमि के लिए न्यौछावर हो गए। यहाँ पर कहने का भाव है कि उन्होंने जो कुछ भी किया अपने समय से पहले किया। अनिल ने अपने अल्प कार्यकाल में, अल्प होता है छोटी, कार्यकाल में ही देश के विभिन्न क्षेत्रों में देश की सेवा की। कि छोटी आयु में ही उन्होंने विभिन्न देशों में जाकर देश के लिए सेवा की, जिसमें भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र में एक बार नक्सली इलाके से गुजरते हुए गोली हेलीकॉप्टर को लगने ही वाली थी कि अनिल ने अपनी बुद्धिमत्ता एवं चातुर्य से, चातुर्य होता चालाकी से, उसे ऐसे मोड़ा कि वह गोली हवा होकर रह गई। गुजरात के दलदलीय कच्छ क्षेत्र में वर्ष 1999 में पाकिस्तान द्वारा यूएमबी, जिसका नाम एटलांटिक था, भारत की ओर छोड़ा। अनिल ने अपनी टीम के साथ मिलकर शत्रु के नापाक इरादों को असफल कर दिखाया। नापाक इरादे होते हैं बेटा बुरे इरादे। 26 जनवरी 2000 को उन्होंने राजधानी दिल्ली में होने वाली गणतंत्र दिवस की परेड में हेलीकॉप्टर के द्वारा अपने कौतुक का परिचय दिया कि किस प्रकार एक पायलट लोगों की जान बचाने में सक्षम है। सक्षम होता है मतलब कि कैसे वो कर सकता है। जमीन पर सैनिकों से भरी जीप को हेलीकॉप्टर द्वारा ऊपर उठाकर कहीं और सुरक्षित स्थान पर पहुंचाने का कर्तव्य स्क्वाड्रन लीडर अनिल शर्मा ने जब करके दिखाया, तब देखने वाले दंग रह गए, दंग हैरान। तत्पश्चात ऊपर से फूलों की वर्षा ने तो दर्शकों के मंत्र मुग्ध ही कर दिया। बेटा यहाँ पर ये बताया गया है कि अनिल इतने इंटेलिजेंट थे, इतने समझदार थे कि उन्होंने अपने कर्तव्य के द्वारा सभी लोगों को बताया कि वो किस तरह से लोगों की जान बचा सकता है, किस तरह से देश की सेवा कर सकता है। और उसके इस तरह के हौसले को देखकर, अटूट विश्वास को देखकर लोगों ने फूलों की वर्षा की।
जुलाई 2000 में रामपुर पर बुशहर हिमाचल में बादल फटने से आई बाढ़ जैसी विषम परिस्थितियों में बचाव कार्य द्वारा अनेक लोगों की जानें बचाने का जोखिम भरा कार्य किया, जिसके लिए आज भी वहां के लोग अपने आप को ऋणी मानते हैं। ऋणी कर्जदार किसका? नीलू का। जहां तक कि वहां की लड़कियां व महिलाओं ने तो अनिल को राखियां बांधकर अश्रुओं से भरी आंखों से वहां से विदा किया था। यानी कि वो नहीं चाहती थी कि ऐसा बहादुर सिपाही जो पायलट है वो यहाँ से जाए। पेज नंबर बेटा अगला उनतीस। इस तरह अनेक बार अनिल ने अपनी बुद्धिमत्ता, चातुर्य एवं कौतुकता एवं निर्णय लेने की क्षमता से देश को गौरवान्वित किया, गौरवान्वित किया। देश रक्षा की खातिर मैं नील गगन उड़ जाऊं, नीलांबर से नील नीर में मैं नीलू मिल जाऊं। इस पद्यांश में नीलू क्या कहता है कि मैं अपने देश के लिए नीले आकाश में उड़ूं और नीले आकाश से नीले जल में मिल जाऊं, अर्थात मैं अपने देश की सेवा करते हुए अपने आप में न्योछावर हो जाऊं। ऐसी भावना से ओतप्रोत ओतप्रोत भरे हुए नीलू हमेशा चुनौतीपूर्ण कार्यों को करने में तत्पर रहते थे, तत्पर तैयार। वे कभी भी अपने कर्तव्य से विमुख नहीं हुए, विमुख पीछे। उन दिनों भारत की पश्चिमी सीमा अर्थात पाकिस्तान द्वारा अक्सर ही कभी जल, कभी थल तो कभी वायु मार्ग में सीमा भेदन होता ही रहता था। सीमा भेदन होता है बेटा कहीं ना कहीं से कोई ना कोई सीमा तोड़ना, यानी कि कोई ना कोई गलत आ, काम करता ही रहता था कोई ना कोई। 12 नवंबर 2000 को भारतीय तट रक्षा हेतु तैनात भारतीय सुरक्षा बल ने सतर्कता दिखाई। उन्होंने पाकिस्तान मछुआरों की किश्तियां देखी जो भारत की सीमा में दाखिल होने को थी। इस दखल अंदाजी को जांचने के लिए उच्च स्तरीय टीम को लेकर स्क्वाड्रन लीडर अनिल शर्मा ने ज्यों ही उड़ान बढ़ी त्यों ही पाकिस्तान सैनिकों ने मछुआरों के वेश में मिसाइल फेंकी। दुर्भाग्यवश वह मिसाइल उस हेलीकॉप्टर को जा लगी जिसमें अनिल समेत दल के बारह अधिकारी थे। तभी ये हेलीकॉप्टर बल खाता हुआ कच्छ की दलदल में जा गिरा। इन वीरों के जख्मों से रिश्ते रक्त और उन पर तेजाब का काम करता हुआ नमकीन पानी अगली सुबह तक सात अधिकारियों को मौत की नींद सुला चुका था। शेष पांच अधिकारियों को वहां से जीवित निकाला गया।
काश नीलू व उसकी टीम जैसे जज्बे वाले नौजवानों ने 26 नवंबर 2009 को मुंबई में घुसपैठ करने वाली उन किश्तियों की सुध ली होती तो सैकड़ों देशवासियों और विदेशियों की लाशों का बोझ भारत माता के सोने को सीने को छलनी ना करता। धन्य है स्काइडरन नील अनिल शर्मा व उनके जैसे वे अमर शहीद जिन्होंने अपने प्राणों से अधिक देश की रक्षा को मूल्यवान समझा। इस तथ्य को सिद्ध करते हुए उन्होंने स्वयं कुर्बान होकर हजारों भारतवासियों एवं देश की सुरक्षा को पुख्ता किया। बेटा, यहाँ पर क्या हमें नीलू की बहादुरी के बारे में बताया गया है कि नीलू ने अपनी जान की कुर्बान, अपनी जान को कुर्बान करके देश की रक्षा, रक्षा की। बच्चों, आज हमने Neel Gagan ka Neelu पाठ को पढ़ा, जिसे पढ़कर हमें ये ज्ञात हुआ कि अनिल शर्मा वायुयान उड़ाने का कार्य करते थे। इनके अंदर देशभक्ति की भावना, साहस एवं देश के लिए कर्तव्य भावना कूट कूट कर भरी थी। इन्होंने देश विरोधी लोगों के बुरे इरादों का मुंह तोड़ जवाब दिया और मुसीबत में फंसे लोगों की रक्षा करने हेतु अपने प्राणों का बलिदान दे दिया और देश की रक्षा के लिए शहीद हो गए। ऐसे शहीद अनिल शर्मा उर्फ नीलू को कोटि कोटि प्रणाम। बच्चों, मैं आपको इसी चैप्टर से संबंधित प्रश्न उत्तर पूछने जा रही हूँ, जिससे आपने अपनी उत्तर पुस्तिका पर करने हैं। साथ ही साथ अपने स्कूल के channel AmritSeniorSecondarySchool को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। प्रश्न नंबर पहला बेटा, नीलू का पूरा नाम क्या है? दूसरा, नीलू ने पायलट का प्रशिक्षण कहाँ से लिया? तीसरा प्रश्न है बेटा, नीलू की रुचि किस कार्य में थी? चौथा प्रश्न इनका है, अनिल शर्मा का जन्म कौन से शहर में हुआ? पांचवा प्रश्न, अनिल शर्मा की पत्नी का क्या नाम था? छठवां प्रश्न, नीलू की बड़ी बहन का क्या नाम था? और सातवां प्रश्न इसका है बेटा, अनिल शर्मा के पिता का क्या नाम था? आपने इस Video को ध्यानपूर्वक सुनना है और उसके बाद इन प्रश्नों के उत्तर आपने उत्तर पुस्तिका पर करने हैं और मुझे भेजने हैं। Thank you.